हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में टेक और गेट का प्रयोग सीखेंगे। पहला यूज है टेक का take on, इसका मतलब है जिम्मेदारी लेना, मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना। तुम्हें जिम्मेदारी लेना पड़ेगा, you will have to take on, मतलब तुम्हें जिम्मेदारी लेना पड़ेगा। रवि ने इसका जिम्मेदारी लिया, Ravi took on it, Ravi ने इसका जिम्मेदारी लिया। तो take on का मतलब हो गया जिम्मेदारी लेना, टेक वर्ब है तो टेंस के अनुसार बदलेगा। टेक डाउन, टेक डाउन का मतलब है नोट करना। नोट करना मतलब आप समझते हैं लिखना या फिर आप बोलते हैं छापना, दोनों तरीके से हम प्रयोग कर सकते हैं। एग्जाम्पल है, इसे नोट कर लो, तो सेंटेंस बनाते हैं टेक इट डाउन। मैं बोर्ड से लिख रहा हूं या नोट कर रहा हूं, I am taking down from board. Aman ने सब नोट कर लिया, अमन टूक एवरीथिंग डाउन। यहाँ पर नोट करना हो या फिर लिखना हो आप प्रयोग करते हैं। लिखना, अब आप सरकारी स्कूल में जाते हैं तो आपको मिल जाता है ब्लैक बोर्ड, आप प्राइवेट कोचिंग में जाते हैं तो आपको मिल जाता है व्हाइट बोर्ड, या फिर आपको मिल जाता है स्मार्ट बोर्ड। कहीं से पर भी लिखना या छापना के लिए प्रयोग करेंगे take down. Take over, take over का मतलब है काबू पा लेना, मतलब आप बोलते हैं नियंत्रण पा लेना, कंट्रोल पा लेना। जैसे मैंने इस हालात पर काबू पा लिया था, I had taken over this situation. Past का है तो यहाँ पर हैड प्रयोग कर लेंगे। तुम कार पर काबू नहीं पा पाया, कंट्रोल नहीं पा पाया, नियंत्रण नहीं पा पाया। You could not take over the car, तुमने कार पर काबू नहीं पा पाया। टेक ऑफ, टेक ऑफ का मतलब है उड़ना, जैसे प्लेन का उड़ना, वहां पर आप प्रयोग करते हैं टेक ऑफ का। जैसे प्लेन उड़ चुकी है, the plane has taken off. तुम इसे यहां से हटा सकते हो, you can take it off from here. तो टेक ऑफ का दूसरा मीनिंग है कोई भी चीजों को हटाना, मतलब आप बोलते हैं कोई भी चीजों को रिमूव करना। प्लेन को उड़ने से पहले सीट बेल्ट पहनना चाहिए, you should wear the seat belt before taking off the plane. Take out, take out का मतलब है बाहर निकालना, जैसे बैग से सामान निकालो, take out the product from the bag, तो इसे हम प्रयोग कर सकते हैं। मैं अलमीरा से किताब निकाल रहा हूँ, मतलब बाहर निकाल रहा हूँ, तो सेंटेंस है I am taking out the book from almirah. यहाँ पर निकालना या बाहर निकालना के लिए टेक आउट का प्रयोग कर सकते हैं। अपना किताब निकालो जो तुमने कल खरीदा, यहाँ पर दिखाओ के जगह पर निकालो लिख देंगे क्योंकि निकालने के लिए यहाँ पर प्रयोग किया जा रहा है। Take out your book which you bought yesterday, यहाँ पर निकालने के लिए टेक आउट।
Get on, get on का मतलब है चढ़ना। अब चढ़ने के लिए हम प्रयोग करते हैं get on. मैं बस में चढ़ रहा हूँ, I am getting on the bus. Plane पर चढ़ो, get on the plane. गाड़ी पर चढ़ो, get on the train. या किसी भी वाहन पर चढ़ने के लिए get on का प्रयोग करते हैं, ऐसे हम प्रयोग कर सकते हैं। Get का ये पहला यूज है। अगला समझते हैं get off. Get off का मतलब है उतरना। चढ़ने के लिए get on, उतरने के लिए get off. वो ट्रेन से उतर रहा है, he is getting off the train. तुम लोग बस से क्यों नहीं उतरा? Why did you not get off the bus? Train से उतरने की कोशिश करो, try to get off the train. यहाँ पर आप ऐसे ही सेंटेंसेस बना सकते हैं कई सारे। Get down, get down का मतलब है उतरना। यहाँ पर किसी भी ऊंचे स्थानों से उतरना, जैसे पहाड़ से उतरना, पेड़ से उतरना, छत से उतरना प्रयोग कर सकते हैं। मैं पहाड़ से उतर रहा हूँ, I am getting down, मैं उतर रहा हूँ फ्रॉम the mountain, पहाड़ से। वे लोग उतरने की कोशिश कर रहे हैं, they are trying to get down, they are trying to get down, वे लोग उतरने की कोशिश कर रहे हैं। उसने एक चॉकलेट निगल गया। अब निगलने के लिए भी प्रयोग किया जाता है get down. Get down का दूसरा यूज है निगलना, पहला है उतरना। सेंटेंस होगा he got down a chocolate, उसने एक चॉकलेट निगल लिया या निगल गया। Get अवे फ्रॉम, इसका मतलब है किसी से बचना। बचना मतलब किसी भी व्यक्ति से बचना, किसी भी काम से बचना, किसी भी हिंसक पशु से बचना, सभी के लिए प्रयोग कर सकते हैं। ट्रक ड्राइवर अभी पुलिस से बच जाएगा। The truck driver got away from police. यहाँ पर गोट अवे लिखा हुआ है, सेंटेंस मेरा फ्यूचर का है। यहाँ पर गोट के जगह पर हम प्रयोग करेंगे will get, कि the truck driver will get away from police. Bank दलाल रोड पर पुलिस से बच गया। The bank robber got away from the police on the road. Get out, get out का मतलब है बाहर निकलना या बाहर निकालना। जैसे यहाँ से बाहर निकलो तो सेंटेंस बनाते हैं get out from here, यहाँ से बाहर निकलो। मेरे घर से बाहर निकलो, get out from my house. मैं आजकल शाम में बाहर नहीं निकलता हूँ, तो सेंटेंस होगा I don't get out in the evening nowadays. यहाँ पर बाहर निकालना हो या बाहर निकालना हो, दोनों के लिए get आउट का प्रयोग कर सकते हैं। Get इनटू मतलब है पहनना। पहनना के लिए हम प्रयोग करते हैं वियर, लेकिन यहाँ पर प्रयोग करेंगे get इनटू। राहुल अपना जैकेट पहन लिया तो सेंटेंस होगा या पहनकर गया। राहुल अपना जैकेट पहनकर गया तो Rahul went to get into his jacket. तो get इनटू का मतलब हो गया पहनकर, जो भी पहनना होगा get इनटू के बाद लिख देंगे।
मैंने अपना जूता पहना। I got into my shoes. मैंने अपना जूता पहना। Get on with, इसका मतलब है संभालना, कोई भी चीज़ों को संभालना, इसके लिए हम प्रयोग करते हैं get on with. रवि इस स्थिति को संभाल सकता है। Ravi can get on with this situation. मैं इस काम को नहीं संभाल सकता हूँ। I can not get on with this work. तो get on with, इसके बाद जो भी चीज़ों को संभालने की बात होगी, जो भी चीज़ों को हैंडल करने की बात होगी, उसे हम प्रयोग कर लेंगे। Get over, get over का मतलब है ठीक होना, किसी भी बीमारी से, किसी भी चीज़ों से। मेरा बुखार से ठीक होने में एक सप्ताह लगेंगे। I will take one week to get over from fever. Rahul का सर्दी ठीक होने में पाँच दिन लगा। तो सेंटेंस कैसे बनेगा? Rahul took five days. Rahul को पाँच दिन लगा ठीक होने में। अब यहाँ पर किससे? सर्दी से, फ्रॉम कोल्ड। तो टूक फाइव डेज यहाँ पर ओवर हम यहाँ पर लिख सकते हैं। कई प्रकार के हम sentences बना सकते हैं इस बार से कि Rahul took five days to get over. To get over मतलब ठीक होने में, फ्रॉम कोल्ड मतलब सर्दी से। Get थ्रू, Get थ्रू का मतलब होगा खत्म करना, सफलता पाना या पास करना, तीन सेंस में प्रयोग करते हैं। मैं परीक्षा पास कर गया। I go through the examination. मैंने दो चैप्टर खत्म कर दिया है। I have go through two chapters. So guys, thanks for watching. That's all for today.